नमस्कार। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय योग विभाग आप सभी का स्वागत करता है। मैं नीता देवलिया, मेरे साथ मेरी सहयोगी भावना बिष्ट हैं। आज के आसनों के क्रम में पवन मुक्तासन भाग तीन का अभ्यास रहेगा। पवन मुक्तासन भाग एक व भाग दो का अभ्यास आपने पिछली वीडियो में देखा था। अब आगे की ओर बढ़ेंगे इसी क्रम में। आज का जो अभ्यास रहेगा वह शक्ति बंद के आसन रहेंगे, जो आपके शरीर में ऊर्जा के संचार के अवरोधों को दूर करता है। साथ ही साथ शरीर में जहाँ कहीं भी जकड़न होती है, खिंचाव देकर उस अंगों को लचीला बनाता है। इसीलिए हम आज का अभ्यास करेंगे पवन मुक्तासन भाग थ्री, जो पहला अभ्यास रहेगा वह रहेगा रज्जोकर्षण। सबसे पहले आप दंडासन की स्थिति में आएँगे, दोनों पैरों को सामने की ओर फैला लीजिए, पैरों को खींच कर रखेंगे, दोनों हाथों को मुट्ठी बंद करते हुए घुटनों के अगल-बगल में रखें। श्वास भरते हुए बाएँ हाथ को कंधे के बराबर सिर के ऊपर की ओर लेकर जाएँ, इस भावना के साथ कि आप रस्सी को खींच रहे हैं और रस्सी खींचते हुए नीचे लेकर आएँगे। यहीं से दूसरे हाथ से श्वास भरते हुए ऊपर लेकर जाएँगे। जैसे आप कुएँ में से पानी निकालते हैं उसी प्रकार आप रस्सी को नीचे की ओर खींचेंगे। तीन बार अभ्यास करेंगे। पुनः दूसरी बार बाएँ हाथ से श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। पूरी ताकत के साथ आपको करना है अभ्यास। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। धीरे से यहीं से दोनों हाथों को ढीला छोड़ते हुए विश्राम की स्थिति में आएँगे। यह अभ्यास कंधे व कमर के ऊपरी हिस्से तक खिंचाव उत्पन्न कर मांसपेशियों को लचीला बनाता है, जोड़ों को लचीला बनाता है। यहीं से इसी क्रम में अगला अभ्यास गत्यात्मक मेरु वक्रासन का रहेगा। दोनों पैरों में एक से दो फीट की दूरी बनाकर रख लें, जितने कि आप सामान्य स्थिति में कमर सीधी करके बैठ सकते हैं। आप चाहें तो सुविधा अनुसार पैरों को थोड़ा और खोल कर रख सकते हैं। दोनों हाथों को कंधे के समानांतर फैलाएँ। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए आपको अपने बाएँ हाथ से दाएँ पैर के अंगूठे का स्पर्श करना है। बॉडी को ट्विस्ट करते हुए लेफ्ट हैंड से राइट लेग के टो को टच करना है और आपकी नज़रें पीछे बाएँ हाथ की ओर रहेंगी। आपको इस स्थिति में श्वास भरते हुए कमर को मोड़ना है, श्वास छोड़ते हुए बीच में आना है। पुनः श्वास भरते हुए दाईं ओर जाएँगे।
श्वास भरते हुए बीच में फिर से यहीं से अभ्यास दूसरे राउंड का करेंगे। श्वास छोड़ भरते हुए पुनः जाएँ। शरीर को खींच कर रखें। पुनः श्वास छोड़ते हुए बीच में आए। श्वास भरते हुए पुनः जाएँ। अभ्यास का क्रम जारी रखें। एक से दो बार यही अभ्यास गत्यात्मक रूप से करें। ध्यान रहे, जिन्हें कमर की गंभीर समस्या है, कमर से संबंधित कोई भी विकार है, वह इस अभ्यास को सावधानी पूर्वक करें। 10 से 12 बार सुविधा के अनुसार आप यह अभ्यास बढ़ा सकते हैं। धीरे से यहीं से वापस आएँगे श्वास भरते हुए। दोनों हाथों को नीचे लेकर आएँ सामान्य स्थिति में। यह अभ्यास कमर को लचीला बनाता है, कमर की जकड़न दूर करता है, पैरों की जकड़न दूर करता है। यहीं से अगला अभ्यास करेंगे, चक्की चालासन का अभ्यास। दोनों पैरों में एक फीट की दूरी बनाकर रख लें या पैरों को कंधों के बराबर या थोड़ा और दूरी पर रख सकते हैं। जिस प्रकार चक्की चलाते हैं, आपको दोनों हाथों को कंधे के समानांतर आगे की ओर लेकर आना है। उंगलियाँ आपस में फंसाकर दोनों हाथों को सीधा रखना है। ध्यान रहे, चक्की चलाने के समान यह अभ्यास चक्की चालासन है। आप सबसे पहले हाथों को बाईं दिशा की ओर लेकर जाएँगे, गोल गोल चक्र बनाते हुए श्वास भरेंगे और श्वास छोड़ते हुए आगे लेकर आएँगे, जितना आप लेकर आ सकते हैं दाईं ओर जाएँगे। पुनः श्वास भरते हुए पीछे, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर आप जाएँगे। हाथों से चक्की चलाने के समान गोल गोल आपको चक्र बनाते जाने हैं। इसी प्रकार आप पाँच से दस बार यह अभ्यास कर सकते हैं। आप इसी में ही विपरीत दिशा में अगर करेंगे, यदि आप दस अभी दस राउंड करते हैं तो आपको दस राउंड एंटी क्लॉकवाइज भी करना है। यहीं से प्रारंभ करेंगे। श्वास भरेंगे, श्वास छोड़ते हुए राइट से लेफ़्ट की ओर जाएँगे। जितने अभ्यास आपने क्लॉकवाइज किए उतने ही अभ्यास एंटी क्लॉकवाइज करेंगे। लगातार चक्की चलाने का अभ्यास करते रहना है। यह अभ्यास उदर के संस्थान पर काफ़ी अच्छा प्रभाव डालता है। महिलाओं में मासिक चक्र को नियमित रूप से करता है। साथ ही साथ यह अभ्यास कॉन्स्टिपेशन के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। धीरे से वापस आएँगे। ध्यान रहे, जिन्हें कमर की गंभीर समस्या है वह ज़्यादा आगे झुककर अभ्यास ना करें। बीच बीच में यदि आपको थकान होती है, आप विश्राम की स्थिति में भी आ सकते हैं। यहीं से आसनों के क्रम में नौका संचालन का अभ्यास करेंगे, जिस प्रकार नाव चलाते हैं। ये सभी उदर के संस्थान को स्ट्रेंथनिंग करने वाले अभ्यास हैं।
धीरे से छाती के बगल में दोनों हाथों को लेकर जाएँ, मुट्ठी बंद करते हुए जिस प्रकार नाविक चप्पू चलाता है उसी प्रकार श्वास भरते हुए हाथों को ऊपर की ओर लेकर जाएँ। श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर झुकेंगे, जितना आप झुक सकते हैं अधिकतम। श्वास भरते हुए पुनः पीछे की ओर जाएँ, जितना अधिकतम आप जा सकते हैं। श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर चार से पाँच बार करेंगे। जितनी बार आप क्लॉकवाइज करते हैं उतनी बार आपको एंटी क्लॉकवाइज भी करना होता है। धीरे धीरे अभ्यास करेंगे, श्वास प्रश्वास का ध्यान देते हुए। यहीं से पुनः सामान्य स्थिति में आएँगे और यहीं से अभ्यास पीछे से आगे की ओर जाकर करेंगे। पीछे की ओर जाएँ, श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर आएँ, नीचे से ऊपर की ओर नाव चलाना। आप हाथों को ऊपर ले जाते हुए भी नाव चलाएँगे, हाथों को नीचे की ओर लाते हुए भी, दोनों पोजीशन में आपको करना है। यह अभ्यास उदर की मांसपेशियों को मजबूत बनाता है, साथ ही साथ उदर के अंगों की मालिश करता है। यह अभ्यास स्त्री रोगों में काफ़ी प्रभावशाली अभ्यास है, जिसका सीधा प्रभाव कॉन्स्टिपेशन पर भी पड़ता है। अभ्यास के चक्र पूर्ण होने के बाद पुनः विश्राम की स्थिति में आएँगे। दोनों हाथों को धीरे से कमर के पीछे लेकर जाएँ विश्राम की स्थिति में, दंडासन की स्थिति में। कमर ढीली रहेगी, कंधों के बराबर दूरी रहेगी दोनों पैरों के बीच। कमर ढीली, गर्दन ढीली, आँखें बंद। प्रारंभिक स्थिति में हो सकता है यदि आप नया नया अभ्यास कर रहे हैं, इन अभ्यासों में आपको थकावट महसूस होती है, बीच बीच में विश्राम करें। यहीं से आसनों के क्रम में जो अगला अभ्यास रहेगा, काष्ठक्षरासन का अभ्यास। धीरे से दंडासन की स्थिति में आए, दोनों पैरों को मोड़कर पंजों के बल बैठ जाएँ। दोनों पैरों को जंघा के अगल बगल में रखें। पैरों को शरीर के अगल बगल रखें, पैरों को थोड़ा और खोल कर रखें, जितना आप खोल सकते हैं। काष्ठक्षरासन लकड़ी काटने के समान अभ्यास। दोनों घुटनों के बीच में हाथों को लेकर आएँ, उंगलियों को आपस में अच्छी प्रकार फंसा लें। हाथों का खिंचाव आगे की ओर, पैरों का खिंचाव बाहर की ओर बना रहे। श्वास भरते हुए धीरे से हाथों को सिर के समानांतर फैलाना है, ऊपर की ओर खींचते हुए। श्वास छोड़ते हुए हा के साउंड के साथ आप नीचे की ओर हाथों को लेकर आएँगे। पुनः श्वास भरें।
श्वास छोड़ते हुए लकड़ी काटने के समान ह। पुनः श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए ह। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए ह। श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए ह। इसी प्रकार आप अभ्यास जारी रख सकते हैं। यदि आपको इसमें इस स्थिति में बैठने में दिक्कत होती है, विशेष रूप से उन व्यक्तियों को जिन्हें पैरों में जकड़न रहती है, तो वे यह अभ्यास खड़े होकर भी कर सकते हैं। ध्यान रहे, जिन्हें अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, वात रोग संबंधित, घुटनों से संबंधित कोई समस्या है, तो वो इस स्थिति में अभ्यास ना करें। यह अभ्यास कंधों की जकड़न दूर करता है, साथ ही साथ फेफड़ों की कार्यक्षमता को बढ़ाता है। धीरे से यहीं से अभ्यास को रोकते हुए अगला अभ्यास करेंगे, नमस्कार आसन का अभ्यास। इसी में ही दोनों हाथों को घुटनों के बीच में जोड़ लें। नमस्कार मुद्रा की स्थिति में इस प्रकार से आप जोड़ कर रखेंगे। दोनों कोहनियों का दबाव घुटनों की ओर रहेगा, घुटने बाहर की ओर खींचे हुए और कमर सीधी रहेगी। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए हाथों को घुटनों से दबाते हुए पास में लेकर आए, हाथों को सीधा करें, दोनों हाथों के बीच में गर्दन को नीचे की ओर रखें। श्वास भरते हुए पुनः नमस्कार आसन की मुद्रा में आए। इस स्थिति में आते हुए श्वास भरेंगे, कमर सीधा करेंगे। श्वास छोड़ते हुए कमर का झुकाव बनाएँ, हाथों को सीधा करें, घुटनों से दबाते हुए। पुनः अंतिम बार करेंगे। श्वास भरते हुए पुनः बीच में आए, कमर खींचते हुए घुटनों पर पूरा खिंचाव देते हुए श्वास छोड़ते हुए आगे की ओर हाथों को लेकर जाएँ। यह अभ्यास घुटनों के जोड़ों के लिए, कंधों के लिए व जंघाओं के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। यह अभ्यास थाई स्ट्रेंथनिंग के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है, जो हिप जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी, नी जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी, थाई जॉइंट्स की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है। धीरे से अभ्यास को विराम देंगे और यहीं से इसी सीरीज में स्क्वाट पोज में ही अगला अभ्यास करेंगे, पंजों का बल बैठने वाले अभ्यास में। हाथों को घुटनों के अंदर की ओर लेकर जाएँ, दोनों पंजों को आप पकड़ लेंगे, दोनों पंजों को आप अच्छे प्रकार पकड़ लें, कमर को खींच कर रखें, श्वास भरेंगे। श्वास छोड़ते हुए आपको आगे की ओर झुककर पैरों को सीधा करना है, सिर आपका ज़मीन की ओर रहेगा और खड़े होने का प्रयास करना है, परंतु ध्यान रहे अंतिम स्थिति में आपके हाथ इसी स्थिति में रहेंगे। पुनः श्वास भरते हुए फिर से बैठने का प्रयास करें, जितना अधिकतम आप बैठ सकते हैं, पैरों पे खिंचाव देते हुए श्वास छोड़ते हुए ऊपर की ओर उठें।
पुनः श्वास भरते हुए बैठें और पूरा श्वास बाहर फेंकते हुए फिर से उठने का प्रयास करेंगे। यह अभ्यास आपके पूरे पैरों पर खिंचाव उत्पन्न करता है, पैरों की मांसपेशियों को लचीला बनाता है यह अभ्यास। अंतिम बार करेंगे इसका अभ्यास। श्वास छोड़ते हुए पूरे पैरों को खींचने का प्रयास करेंगे। धीरे से वापस आएँगे यहीं से। चलिए यहीं से अगला अभ्यास करेंगे कौवा चाल आसन का। कौवा चाल आसन इसी पोजीशन में ही आप करते हैं। आपको आगे की ओर वॉक करते हुए, चलते हुए जाना होता है। आपके दोनों हाथ घुटनों के ऊपर रहेंगे। पैरों को सुविधानुसार रखें, थोड़ा पास में आप रख सकते हैं। धीरे धीरे आपको एक कदम आगे बढ़ाना है एक पैर से, किसी भी एक पैर से एक कदम को आगे बढ़ाएँ। हल्का सा उठते हुए आगे की ओर बढ़ाएँ। पंजों के बल आप आकर आगे की ओर आएँगे और धीरे से एक पैर को ज़मीन की ओर लगाएँ विपरीत दिशा में। यदि आप अपना दायां पैर उठाते हैं तो आपको दाएँ पैर को ज़मीन से बाईं ओर लगाना है। धीरे से श्वास भरते हुए फिर से उठेंगे। श्वास प्रश्वास सामान्य आप रख सकते हैं। पुनः बाएँ पैर को आगे की ओर बढ़ाएँ। धीरे धीरे मूवमेंट करें। यदि आपको चलने में दिक्कत होती है तो आप अपनी जगह भी कर सकते हैं। धीरे धीरे अभ्यास को बढ़ाना है। बाएँ पैर को दाईं ओर मोड़कर पुनः वापस जाएँगे। आपको इस प्रकार एक एक कदम चलते हुए आगे जाना होता है यह अभ्यास में। हो सकता है आपको उस स्थिति में बैठने में कठिनाई हो तो आपको चलना कठिन लगेगा। तो सबसे पहले आप इससे पूर्व बताए गए अभ्यासों को करें। पैरों का लचीलापन, पैरों की स्ट्रेंथनिंग करें ताकि आप इस अभ्यास तक पहुँच सकें। धीरे धीरे वापस आएँगे यहीं से। धीरे धीरे वापस आएँगे यहीं से और इसी में ही अगला अभ्यास देखेंगे। अगला अभ्यास उदराकर्षण का इसी पोजीशन में ही करेंगे। धीरे से राइट लेग को पेट के पास लेकर जाएँगे। जंघा से घुटने से पेट को बाईं ओर से दबाने का प्रयास करना है और बाएँ पैर को दाईं ओर रखेंगे। दोनों में विपरीत दिशा में दबाव डालना है। जो पैर ऊपर रहेगा उसी ओर दाईं ओर आपको देखना है। पूरी बॉडी को ट्विस्ट करते हुए फिर से श्वास भरते हुए बीच में आएँगे। दोनों पैरों को वापस लेकर आएँगे। श्वास छोड़ते हुए यहीं से विपरीत दिशा में फिर से दबाव देंगे।
इस बार आप अपने बाएँ पैर को पेट की ओर दबाएँगे और दाएँ पैर को नीचे रखेंगे। एक एक करके आप पैरों की पोजीशन को चेंज करते रहेंगे, पेट की ओर दबाव बना रहे। पूरी ट्विस्टिंग करते हुए, श्वास भरते हुए आपको पीछे की ओर देखते हुए जाना है, जिससे कि पूरा दबाव उदर संस्थान पर पड़े, क्योंकि यह अभ्यास उदर के संस्थान को मजबूत करता है, पाचन संस्थान को मजबूत बनाता है, पाचन संबंधी समस्या को दूर करता है। यह अभ्यास कब्जे की समस्या को दूर करने में सहायक अभ्यास है। जिन्हें इस स्थिति में बैठने में दिक्कत होती है, पैरों के जोड़ों से संबंधित किसी प्रकार की समस्या है, वे ज़बरदस्ती इस आसन में, इस स्थिति में ना जाएँ। ध्यान रहे, यदि आप सुविधापूर्वक इस आसन में बैठ सकते हैं तभी इसका अभ्यास करें। धीरे धीरे पूर्व, इससे पूर्व बताए गए पूरे अभ्यासों को भली भांति अच्छी प्रकार करें ताकि आपके पैरों की जकड़न दूर हो सके। धीरे से यहीं से वापस आएँगे। विश्राम की स्थिति में, दंडासन की स्थिति में आए। चार से पाँच बार, पाँच से दस बार आप यह अभ्यास कर सकते हैं। अभ्यास पूर्ण होने के बाद आप विश्राम की स्थिति में आते हैं। यह अभ्यास उदर संस्थान से लेकर आंतों तक पूरा खिंचाव आपके पेट पर डालता है। तो जब आप अभ्यास करते हैं, आपको पूरा दबाव पैर का पेट की ओर रखना है। और अंत में विश्राम की स्थिति में जो बैठकर स्थिति रहती है, पैरों के बीच कंधों के बराबर दूरी, पंजे बिल्कुल ढीले रहेंगे। बार बार आपको यह स्थिति बताई जाती है कि आप बैठकर इसमें विश्राम कर सकते हैं, कमर ढीली रखते हुए, आँखें बंद रखते हुए। अगले आसनों के क्रम में जो आज हम अभ्यास करेंगे वे रहेंगे ध्यानात्मक आसन के अभ्यास। आप इसमें से किसी भी ध्यानात्मक आसन का चयन कर सकते हैं ध्यान के अभ्यास हेतु। तो धीरे से दंडासन में आए, पुनः आसनों के क्रम में। पहला अभ्यास सुखासन का रहेगा, जो बिल्कुल सामान्य और सहज स्थिति होती है। आप दोनों पैरों को मोड़कर जंघाओं के नीचे रख लेते हैं। इस प्रकार आप अपनी दिनचर्या में भी यह आसन को शामिल करते हैं जब आप नीचे बैठते हैं। प्रारंभिक स्थिति में यदि अन्य आसनों में बैठने में असुविधा हो तो आप इस आसन का चयन कर सकते हैं। सुखासन का अभ्यास। सुखासन का अभ्यास काफ़ी कंफर्टेबल अभ्यास है ध्यानात्मक आसनों के क्रम में, और सबसे पहला, सबसे आसान जो आपके शरीर को, मन को शांति और शिथिलता प्रदान करता है। इसी में ही धीरे से वापस आएं व अगले अभ्यास की ओर बढ़ेंगे। दोनों पैरों को सीधा रखें।
अगला अभ्यास अर्ध पद्मासन का है। अर्ध पद्मासन के बाद हम पूर्ण पद्मासन का अभ्यास भी करके दिखाएँगे, परंतु ध्यान रहे इस अभ्यास के लिए आपके पैरों के जोड़ों का लचीलापन होना आवश्यक है, अन्यथा आपको बैठने में असुविधा होगी। ध्यानात्मक आसन का चयन करते हुए ये ध्यान रखें कि आपकी स्थिति सहज हो, ज़्यादा देर तक आप उस स्थिति में बैठ सकें। धीरे से किसी भी एक पैर को दूसरी जंघा के ऊपर लेकर जाएँ। जिस भी पैर को ले जाने में आप सुविधाजनक महसूस करते हैं, सुविधा महसूस करते हैं। दूसरे पैर को दूसरी जंघा के ऊपर रखेंगे। यह पूर्ण पद्मासन की स्थिति है। यदि आप इसमें नहीं जा सकते हैं तो अर्ध पद्मासन किस प्रकार करना है, जो पैर आपने ऊपर रखा है उसे नीचे रख लें। यह अर्ध पद्मासन की स्थिति है। तो प्रारंभिक स्थिति में आप इसमें बैठ सकते हैं, आंखें बंद करते हुए। अभ्यास जब भी आप करेंगे यह आपको ध्यान में रखना है कि आपकी कमर गर्दन ध्यानात्मक आसन में सीधी रहे। यहीं से हम पूर्ण पद्मासन की स्थिति का भी अभ्यास करेंगे। धीरे से जो पैर नीचे रखा था उसे ऊपर लेकर आए। यह जो अभ्यास आपने किया अर्ध पद्मासन का था, और जो अभ्यास आप कर रहे हैं वह पूर्ण पद्मासन का अभ्यास है, जिसमें आपके दोनों पैर एक दूसरी जंघा के ऊपर रहते हैं क्रॉस पोजीशन में, और अर्ध पद्मासन में वही पैर आपका जंघा के नीचे रहता है। धीरे से वापस आएंगे दंडासन की स्थिति में। ध्यान रहे, ध्यानात्मक आसन का अभ्यास जब आप करेंगे पद्मासन अर्ध पद्मासन की क्रम में, वह आप तभी अभ्यास करें जब आपकी कमर लचीली है। यदि कमर में बहुत ज़्यादा जकड़न है तो आपकी कमर टेढ़ी रह सकती है। उस वक्त आप दीवार का सहारा लेकर भी अभ्यास कर सकते हैं। जिन्हें साइटिका की या सैक्रल इन्फेक्शन से संबंधित कोई भी समस्या है वे इन अभ्यासों को ना करें या किसी कुशल योग गुरु के मार्गदर्शन में ही अभ्यास करें। यदि समस्या गंभीर है तो आप इस इन आसन को अवॉइड कर सकते हैं। यह अभ्यास मानसिक स्थिरता के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। पद्मासन का अभ्यास जो आपके शरीर की स्थिरता को बनाए रखता है ध्यान के लिए, मन को शांति प्रदान करने वाला अभ्यास। ध्यानात्मक आसन में सभी अभ्यास आपके मन को एकाग्र करने वाले अभ्यास हैं। इसी में ही अगला अभ्यास हम करेंगे सिद्धासन का। धीरे से राइट पंजे को आपको रूट पार्ट के पास रखना है धीरे से राइट लेग को मोड़कर आपको इस प्रकार रखना है कि आपके पैर का तलवा जंघा पर दबाव डाले, आपकी एड़ी शिवनी प्रदेश की ओर दबाव डाले और यहीं से दूसरा पैर मोड़ते हुए ठीक उसी एड़ी के ऊपर रखेंगे। दोनों पैरों के तलवों का दबाव जंघा के एक दूसरे की ओर रहेगा। बाएँ पैर के तलवे का दबाव दाईं जंघा की ओर, दाएँ पैर का दबाव बाईं जंघा की ओर रहेगा। कमर सीधी रखते हुए पैरों में खिंचाव देते हुए, कमर सीधी रखते हुए। यदि आपको साइटिका की समस्या है तो यह अभ्यास ना करें। सैक्रल संबंधित कोई भी समस्या है, सैक्रल इन्फेक्शन या सीवियर बैक पेन, तो उस कंडीशन में यह अभ्यास ना करें। सामान्य स्थिति में यह अभ्यास किया जा सकता है। सिद्धासन का अभ्यास जो मूलाधार चक्र को जागृत करने में सहायक होता है, मूलाधार चक्र पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। मूल प्रदेश की मांसपेशियों पर दबाव डालते हुए यह अभ्यास आपकी एकाग्रता को बढ़ाने वाला अभ्यास है। धीरे से यहीं से सामान्य स्थिति में लौट कर आए। अगला व अंतिम अभ्यास वज्रासन का। धीरे से दोनों पैरों को मोड़ते हुए दोनों हाथ बाईं ओर रखें, दाईं ओर से पैरों को मोड़कर पंजों को मिलाकर रखें। एड़ियों के ऊपर इस प्रकार बैठें कि आपके दोनों नितंब एड़ियों पर पूरा दबाव डालें। यदि आपको घुटनों से संबंधित कोई समस्या है, घुटनों के जोड़ों से संबंधित, एंकल जॉइंट से संबंधित कोई समस्या है, तो इस अभ्यास को ना करें। कमर गर्दन सीधी रहेगी, आँखें बंद। यदि आपको साइटिका से संबंधित कोई समस्या है, सैक्रल इन्फेक्शन है, तो उन रोगियों के लिए, उन व्यक्तियों के लिए यह अभ्यास काफ़ी अच्छा अभ्यास है। वज्रासन का अभ्यास जो वज्रनाड़ी को प्रभावित करता है, साइटिका में पेन रिलीफ के लिए काफ़ी अच्छा अभ्यास है। इसमें आपकी कमर सामान्यतः सीधी रहती है क्योंकि पूरा दबाव पैरों पर पड़ता है, परंतु पैरों का लचीला होना बहुत आवश्यक है। वे इसका अभ्यास और आसानी से कर सकते हैं जिनके पैर लचीले हैं, जिन्हें किसी प्रकार की पैरों के जोड़ों से संबंधित कोई समस्या नहीं है। यह केवल एकमात्र ऐसा आसन है जो खाना खाने के बाद भी किया जाता है, क्योंकि इसका सीधा प्रभाव डाइजेशन पर पड़ता है। भोजन के पाचन की क्रिया में यह अभ्यास काफ़ी अच्छा है, जो भोजन की पाचन क्रिया को बढ़ाता है। कब्ज, अपच से संबंधित समस्या वाले व्यक्ति यह नियमित अभ्यास कर सकते हैं।
यह अभ्यास खाना खाने के बाद एक से तीन मिनट, पाँच मिनट व धीरे धीरे दस मिनट तक अभ्यास को बढ़ाया जा सकता है। यदि आप ध्यानात्मक आसन की सीरीज़ में यह अभ्यास का चयन करते हैं तो लंबे समय तक इस आसन में बैठने का प्रयास करें। तो आज हमने जाना कि किस प्रकार ध्यानात्मक आसन के लाभ व सावधानियाँ हैं व किस प्रकार शारीरिक क्षमता के अनुसार, शारीरिक सहजता के अनुसार आप अपने आसन का चयन कर ध्यानात्मक आसन का चयन कर सकते हैं।